अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मैं आप सबसे शेयर करने लगी हूँ soan papdi mithai बनाने की रेसिपी, जो कि बहुत ज़्यादा आसान और इजी तरीके से बनाएंगे और ये ऐसी मिठाई होगी कि जो मुंह में जाते साथ ही घुल जाएगी। और हम इसको दानेदार तरीके से बनाएंगे और ये इसको टेस्ट इसका ऐसा होगा जैसे आप पतीसा खा रहे हैं या सोन पापड़ी खा रहे हैं। चलें अपनी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम मीडियम टू लो फ्लेम पे एक पैन रखेंगे और हम उसके बाद हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर लेंगे जब हमारा पैन थोड़ा गर्म हो जाएगा। दो टेबल स्पून में इसमें घी शामिल करूँगी। आप देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं और डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने इसमें एक कप मैदा लिया है और हाफ़ कप हम इसमें बेसन शामिल करेंगे और इसको मैं बिल्कुल लो फ्लेम पे इतनी देर तक भूनूंगी जितना कि इसमें से खुशबू ना आने लग जाए। तकरीबन ये सात से आठ मिनट तक मैं इसको भून लूँगी, इस बेसन को और मैदे को घी के अंदर। मैं इसको बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स कर रही हूँ। आपने इसको बिल्कुल भी फ्लेम को हाई नहीं करना, बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको रेडी करना है। और हम हम ऐसा भी करेंगे कि जैसे जैसे हमें घी की ज़रूरत पड़ेगी हम इसमें घी और शामिल करते चले जाएंगे। तकरीबन इसमें आधा कप के करीब घी हम यूज़ करेंगे। बिल्कुल हम इसको सोन पापड़ी के तरीके से इस रेसिपी को रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं बेसन हमारा भुन गया था, बेसन और मैदा। अब इसमें मैंने तीन टेबल स्पून और घी शामिल किया है और इसको दो से तीन मिनट तक आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर चेंज होना शुरू हो गया हुआ है और बिल्कुल दानेदार तरीके से ये मैं रेडी कर रही हूँ। पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में आ चुका हुआ है और हमारा ये मिक्सचर तैयार हो चुका हुआ है। इसको मैं तकरीबन दो से तीन मिनट तक और इसको इसमें चम्मच चलाऊंगी और ये हमने याद रखना है कि इसमें चम्मच चलाना हमने बिल्कुल भी स्टॉप नहीं करना, कंटिन्यूसली चलाना है। सेकंड स्टेप ये है कि मैं अब चाशनी रेडी करूँगी। मैंने बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर एक पैन को रखा है। दो कप में इसमें चीनी चीनी शामिल कर रही हूँ और हाफ़ कप के करीब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी और चीनी को हमने बिल्कुल इतनी ही क्वांटिटी रखनी है, इससे ज़्यादा पानी हमने नहीं डालना। आप देख सकते हैं चीनी हमारी घुल रही है। साथ ही मैं इसमें एक टीस्पून के करीब लेमन शामिल करूँगी ताकि जो चाशनी हमारी है वो नीचे से लग ना जाए।
तकरीबन ये हमारी पंद्रह मिनट के अंदर चाशनी रेडी हो जाएगी और तब तक हमने मुसलसल इसमें चम्मच चलाना चम्मच चलाना उतनी देर तक नहीं रोकना जब तक कि हमारी चाशनी हमें लगे ना कि तैयार हो चुकी हुई है। तकरीबन पंद्रह मिनट बाद आप देख सकते हैं कलर मेरा हमारी चाशनी का चेंज हो चुका हुआ है। अब मैं आपको इसमें निकाल के दिखाती हूँ कि मुझे किस तरीके की चाशनी चाहिए। आप देख सकते हैं मैंने इसको पानी में डाला है और ये बिल्कुल गोली की शक्ल में आ गया और ये गोली जो सी बिल्कुल आ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि सख्त है या सख्त हो रही है, मुझे इसी तरह का इसमें टेक्सचर चाहिए था जो बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो। क्योंकि हम सोन पापड़ी के स्टाइल की ये मिठाई रेडी कर रहे हैं इसलिए मुझे बिल्कुल इस तरह का चाहिए। एक मैंने पैन लिया है, उसमें मैंने नीचे थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और मैंने इसमें सारी चाशनी को इसमें निकाल लिया है और तकरीबन पाँच मिनट के लिए मैं इसको रखूँगी थोड़ा ठंडा होने के लिए। आप देखें चाशनी हमारी ठंडी हो चुकी हुई है, इसको मैं इकट्ठा करूँगी और मैं इसको बिल्कुल भी सख्त होने नहीं दूँगी। जो हमने बेसन और मैदे का रेडी किया हुआ है ऑलरेडी मिक्सचर, उसमें मैं इसको अब शामिल कर दूँगी। मैं इसको शामिल करूँ, आप चाहें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप देख सकते हैं मैं कितने इजी तरीके से इसको रेडी कर रही हूँ और कोई भी जो बिगनर हो या स्टार्ट अभी बनाए उससे भी ये मिठाई फ़ौरन जल्दी से बन जाएगी। अच्छा, मैं इसको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करी कि मैं इसको लच्छेदार या बनाने की कोशिश कर रही हूँ, मुझे ये मिठाई चाहिए, मिठाई की तरह दानेदार मिठाई बनानी है, इसलिए मैं इसको जस्ट इस वाले मिक्सचर में आ, मिक्स करूँगी। आप देख सकते हैं मैंने कितने इजी तरीके से इस मिठाई को मैं तैयार कर रही हूँ। अब जब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से तो मैंने एक परात ली है और इसमें मैं इस सब मिक्सचर को पैन से इसमें डाल दूँगी और इसको मैं तकरीबन दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रखूँगी। ठंडे होने के बाद थोड़ा सा ये सख्त हो जाएगा, थोड़ा थिक फॉर्म में आ जाएगा। हमने इसको निकाल लिया है, आप देख सकते हैं थोड़े थिक फॉर्म में आ चुका है। अब मैं इसको बादाम से और पिस्ते से गार्निश करूँगी। तकरीबन हमारी मिठाई रेडी हो चुकी हुई है। इसको 10 मिनट बाद मैं ऐसा करूँगी, इसकी कटिंग करूँगी और आपको डिश आउट करके दिखाऊँगी कि ये कितनी मज़े की और सॉफ्ट से रेडी होगी। ऐसी बिल्कुल जैसे मुंह में जाते साथ ही ये घुल जाएगी। और आप देख सकते हैं दानेदार रेडी हुई है, बिल्कुल भी मैंने लच्छेदार तैयार नहीं, क्योंकि ये हमने मिठाई रेडी की है, हमने पतीसा तैयार नहीं किया। अब आपको डिश आउट करके कटिंग करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं माशाल्लाह हमारी मिठाई रेडी हो चुकी हुई है और देखने में भी कितनी मज़े की लग रही है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी इसको शेयर करें।
अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे हमेशा अपनी दुआओं में याद रखें। मैं क्लोज़ करके भी आपको दिखा रही हूँ। ये देखने में ही कितनी मज़े मज़े की और सॉफ्ट रेडी हुई है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।